तो आपको साथ बज के 45 मीट के ओपर पर उनिफार्म के साथ आपको दूटी पर आना है नमबर एक क्याप मास लेनियाट पेल्ट और शेप टिशू हमेशा पहन कर आना है अपनी दूटी के दौरान कोई भी व्यक्ति या परवाही नहीं करेंगा सतर करेंगा, अलट रहेंगा, चारो तरब निग्रानी रखेंगा हर आने जाने वाले व्यक्ति को अच्छी तरह चेक करेंगा उसका बैक चेक करना है उसका पॉकिट चेक करना है उसको सेनिटाइजर करना है उसको मास लगाने का लिए बोलना है बिना हेलमेट का और बिना शेप टीशू का कोई भी व्यक्ति अनुपम रसाइन में इंट्री नहीं करेगा इस बात का ख्याल सेक्रूटी गार्ड और सेक्रूटी सुपर्वाइजर को रखना है प्राइज सादर सेक्रूटी गार्ड और सेक्रूटी सुपर्वाइजर अनुपम रशाइन से जो भी सामान और जो भी मट्रियल बहर या अंदर आपका है तो सबसे पहले गारी का पेपर चेक करो सामान का पेपर चेक करो सामान क्या है गारी में कितना है पेपर में कितना लिखा है उसके मुताबिक गारी के अंदर और पेपर में चेक करो दोनों को मिलाओ दोनों को टेली करो उसके बाद कसल्मी होने पर मत्याराजिस्टर में इंट्री करो, बिना पेपर का, बिना चेकी का, बिना कलाशी का, बिना इंट्री का, बोगी मत्यार, बोगी सामान, हनुपम रसाइन के अंदर नहीं जाएगा, नहीं को बहाँ जाएगा। इस बात का ध्यान, सेक्रूटी घाड और सेक्रूटी सुपरवाइजर को हमेशा रखना है। अनुपम रसाइन का मेंगें वक्त पे खुलेगा, नहीं तो हमेशा बंद रहेगा। हर आने जाने वाले व्यक्ति की सलाशी होगी कणक। अनुपम रसाइन के अंदर पाचीर, ठीडी, घुश्का, नमातू, सिग्रेट, वाइटर, जाकू, छूरी, रिवालवर, पिस्टल, शराब या कोई भी नशीली परदार अनुपम रसाइन में दे जाना सक्त तसक्त मना है। रेकृर्टी घौड, चेकिंग पॉइंट के उपार अच्छी तरह चेक करना है। किसी के साथ जोई भाइबंदी के रिविक करना है। प्राइट! शेल्ट! डर्ट! शेल्ट! डर्ट! शेल्ट! डर्ट! प्रेमिट! विश्ण! एक बार लाइट अबे प्रेंडिंग समाथ के रिये, तुसरा लगा होगी। शेल्ट! विवियोथ प्रेंग नहीं रस जर्ट!